हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपीएल के, यानी कि Utility Power Tech limited के असिस्टेंट लोको ड्राइवर ट्रेनिंग के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि fitter, electrician, diesel mechanical, इन सारे ट्रेड के लिए है। और ये जो क्वेश्चंस हैं ये Non-Technical के क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, घड़ी में चाबी भरने की प्रक्रिया से घड़ी में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है। यानी कि अगर हम किसी घड़ी में चाबी भरते हैं, यानी किसी चाबी वाले घड़ी में अगर हम चाबी भरते हैं तो उसमें जो जो ऊर्जा है वो संग्रहित होती है। वो कौन सी ऊर्जा है? तो वो स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जो स्थितिज ऊर्जा है इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो एम जी एच इसका फॉर्मूला होता है। अब देख लेते हैं एम जी एच का मतलब के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि जो एम है इसका मतलब क्या होता है, तो एम से होता है वस्तु का द्रव्यमान होता है। जी फोर क्या होता है, तो जी फोर होता है गुरुत्वीय त्वरण होता है। एच से क्या होता है, तो हाइट होता है। नेक्स्ट है, संवेग दोगुना होने पर जो गतिज ऊर्जा है वो चार गुनी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, बैटरियों में इस्तेमाल होने वाला जो अम्ल है, यानी कि आपको ये बताना है कि जो बैटरी होता है उसमें जो अम्ल इस्तेमाल होता है वो कौन सा अम्ल इस्तेमाल होता है बैटरी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल इस्तेमाल होता है। किसमें, तो बैटरियों में। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो H two S O four इसका फॉर्मूला होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि प्रकाश सेल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, यानी जो जो प्रकाश सेल है वो क्या करता है, तो प्रकाश सेल द्वारा हम प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, यानी कि भारी जल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि हाइड्रोजन की जगह ड्यूटेरियम होता है, इसका राइट आंसर। अब देख लेते हैं इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को, जैसे कि जो भारी जल होता है उसका जो सूत्र होता है वो क्या होता है, तो इसका सूत्र होता है डी टू ओ, इसका सूत्र होता है, इसको ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, प्राकृतिक रबर निम्नलिखित का बहुलक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि आइसोप्रीन का। यानी कि जो प्रा, प्राकृतिक रबर है वो आइसोप्रीन का बहुलक है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि प्राकृतिक रबर का जो आणविक सूत्र होता है वो क्या होता है? तो सी फाइव एच एट इसका आणविक सूत्र होता है। किसका? तो प्राकृतिक रबर का। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? तो प्राकृतिक रबर का जो आ, जो अणुभार होता है वो कितना होता है? तो 68 इसका अणुभार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, रासायनिक रूप में शुष्क हिम यानी कि ड्राई आइस है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। यानी कि जो जो ड्राई आइस है उसे उसे हम ठोस कार्बन डाइऑक्साइड भी कहते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि सी ओ टू यानी का, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग आग बुझाने में होता है। नेक्स्ट सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि श्रावस्ती में। यानी कि जो बुद्ध थे उन्होंने सर्वाधिक जो उपदेश दिए वो कहाँ पर दिए? तो श्रावस्ती में दिए। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि श्रावस्ती में सर्वाधिक गौतम बुद्ध ने सबसे अधिक निवास भी किए, यानी कि वो सर्व सबसे ज़्यादा उपदेश भी श्रावस्ती में दिए और वो सबसे ज़्यादा रहे भी कहाँ पर, कहाँ पर? तो श्रावस्ती में। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? तो श्रावस्ती कौशल राज की राजधानी थी, यानी कि जो जो श्रावस्ती जो था वो क्या था? तो वो कौशल राज का राजधानी था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि लगभग सत्ताईस दशमलव तीन दिन में लगाता है। यानी कि जो चंद्रमा है वो पृथ्वी का चक्कर लगभग सत्ताईस दशमलव तीन दिन में लगाता है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि चंद्रमा के पास अपना प्रकाश नहीं है, यानी कि चंद्रमा जो है उसका अपना कोई प्रकाश नहीं है। नेक्स्ट क्या है? तो तारा के पास अपना प्रकाश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, Asiatic Society का संस्थापक कौन था?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि विलियम जोन्स। यानी जो विलियम जोन्स थे वो एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक थे। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की जो स्थापना हुआ था वो कब हुआ था? तो 1784 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन अकबर के नौ रत्नों में शामिल नहीं था? यानी कि क्वेश्चन ये बोल रहा है कि जो अकबर थे उनके नौ रत्नों में इन ऑप्शन से कौन शामिल नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि बैजू बावरा। जो बै, बैजू बावरा था वो अकबर के नौरत्न में शामिल नहीं था। वैसे शामिल कौन कौन था इसमें से? तो जो बीरबल था वो शामिल था, जो रहीम था वो भी शामिल था, टोडरमल भी जो था वो भी शामिल था। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे जो जो बैजू बावरा था वो महान संगीतज्ञ थे। नेक्स्ट जो बीरबल था वो हास्य कलाकार था। नेक्स्ट जो टोडरमल था वो भू राजस्व विशेषज्ञ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में लोहा इस्पात का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कुल्टी में हुआ। यानी कि भारत में जो जो लोहा इस्पात जो है उसका शुभारंभ जो है वो कुल्टी में हुआ। अब इसे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि भारत में वास्तविक रूप से प्रथम लोहा इस्पात की जो कारखाना है वो जमशेदपुर में स्थापित हुआ। नेक्स्ट, जमशेदपुर में 1907 में क्या हुआ था? तो Tata iron and steel company की स्थापना हुआ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, अकबर का मकबरा स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि सिकंदरा में स्थित है। यानी जो अकबर है इसका जो मकबरा है वो सिकंदरा में स्थित है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि अकबर का जन्म कब हुआ था? तो 15 अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को हुआ था। नेक्स्ट, अकबर का जो पिता था उसका नाम क्या था? तो अकबर के पिता का नाम हुमायूं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, Vasco da Gama ने भारतीय भूमि पर कब कदम रखा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह सौ अंठानवे में रखा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जो ब्रह्म समाज है उसकी जो स्थापना कब हुआ था, तो 20 अगस्त 1828 में कोलकाता में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, चतुर्थ मैसूर युद्ध में अंग्रेजों ने पराजित किया था। यानी कि आपको ये बताना है कि जो चतुर जो जो चतुर्थ जो मैसूर युद्ध हुआ था उसमें अंग्रेजों ने किसको पराजित किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि टीपू सुल्तान को पराजित किया था। किसमें, किस युद्ध में? तो चतुर्थ मैसूर युद्ध में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, राज्यसभा में सदस्यों की पदावधि क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि छः वर्ष। यानी जो राज्यसभा है इसका जो सदस्य है इसका जो पदावधि है वो छः वर्ष है। और ये जो लोकसभा होता है उसमें कितना होता है, तो उसमें उसका जो पदावधि जो होता है मतलब सदस्यों की वो कितना होता है, तो पाँच साल का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? यानी कि अब आपको ये बताना है ये जो शेर शाह सूरी है इनका जो मकबरा है वो कहाँ पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि रोहतास में स्थित है शेर शाह सूरी का मकबरा। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि शेर शाह ने रोहतासगढ़ का किला बनवाया। नेक्स्ट, दिल्ली में पुराना जो किला है वो शेर शाह ने बनवाया। नेक्स्ट, शेर शाह की जो मृत्यु हुई थी वो कहाँ पे, कालिंगर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 17, गद्दर पार्टी का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि लाला हरदयाल। यानी कि जो गद्दर पार्टी था इसका जो संस्थापक थे वो कौन थे, तो लाला हरदयाल इसके संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, पाकिस्तान शब्द का पहली बार प्रयोग किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि चौधरी रहमत अली ने किया था। यानी कि जो पाकिस्तान शब्द है इसका सबसे पहली बार जो प्रयोग किया था किसने किया था, तो चौधरी रहमत अली ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, बंगाल का विभाजन हुआ था।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन हुआ था। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि बंगाल विभाजन रद्द करने की घोषणा कब हुआ था? तो 12 दिसंबर 1911 को किया गया। नेक्स्ट, बंगाल विभाजन के समय जो वायसराय थे वो कौन थे? तो लॉर्ड कर्जन वायसराय थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि वारेन हेस्टिंग जो था वो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और अगर आप चाहते हैं इस वीडियो का pdf तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.